हमारे ही घर में ऐसा कोई हो जिसको लेकर हम हमेशा परेशान रहते हों, जिसकी वजह से हम कभी भी खुश नहीं रह पाते हैं। हम उनके लिए कुछ भी और कितना भी कर लें, बट उन्हें उस चीज़ की कदर नहीं होती है, कभी भी वो खुश नहीं होते हैं, अपने आप को बदलते नहीं हैं। ऐसे में ना हमारे अंदर चिढ़ हो जाती है, इतनी चिढ़ हो जाती है ना कि उन्हें अपना कहने का भी मन नहीं करता है। ऐसे में उनके साथ हम कैसे सर्वाइव करें, कैसे हम उनको डील करें, कैसे हम अपनी परेशानियों से बाहर आए, उनके साथ रहते हुए भी हम खुद को खुश कैसे रखें, आज इन्हीं के बारे में बात करूंगी। Hello, my name is Preeti and welcome to my channel Jazba. ये टॉक्सिक रिश्ते और लोग ना हमें मेंटल ज़रूर बना देंगे। धीरे धीरे हम भी ना कहीं ना कहीं उन्हीं के जैसे बन जाएंगे। आज हम उनको लेकर परेशान हैं, कल हमें लेकर कोई और परेशान होगा। जो लोग हमारे अंडर में है ना, या जो हमसे छोटे हैं, जहां हम अपना रौब जमा सकते हैं, जहां हम अपना गुस्सा दिखा सकते हैं, हम ज़रूर दिखाएंगे। इन फ्यूचर ये सारी चीज़ें हम ज़रूर करेंगे, या हो सकता है हम आज भी कहीं ना कहीं ये चीज़ें करते हों। आज हमारे लिए कोई टॉक्सिक है, कल हम किसी के लिए टॉक्सिक बन जाएंगे, चाहे घर में या वर्क प्लेस पर, या फिर आने वाली अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए। किसी ना किसी के लिए हम भी बुरे ज़रूर बनेंगे। आप चाहे कितना भी सोच लें कि आप ऐसे नहीं होंगे, बट आप ऐसे हो जाएंगे, ये चीज़ आपको नहीं पता चलेगी। इसका रीज़न ये है ना कि आपने अपने टाइम पर बहुत सफ़र किया है, आपने बहुत दुख और तकलीफ़ें उठाई हैं, आपने खुद के साथ जस्टिस नहीं किया है। आपके साथ जो भी गलत हुआ है ना, आपने उसे बर्दाश्त किया है और हद से ज़्यादा किया है। और ये सारी चीज़ें ना आपके अंदर गुस्सा लाता है, आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन है, ये सब चीज़ें आपके मन के किसी एक कोने में ना दबी हुई है और वो चीज़ ना कभी ना कभी बाहर ज़रूर आएगी। आपने किसी चीज़ को लेकर ना इतना ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किया है ना कि आपके अंदर वो चीज़ें बैठ गई हैं। आप अपने आने वाली जनरेशन के साथ ना ऐसी चीज़ें ज़रूर कंपेयर करेंगे, आप खुद को कंपेयर करेंगे। आप ना चाहते हुए भी अनजाने में ना ऐसी गलती ज़रूर करेंगे। कोई भी ये नहीं सोचता है कि जो चीज़ मैंने बर्दाश्त किया या जो चीज़ मैंने फेस किया है ना, वो चीज़ कोई और फेस करे, या जो चीज़ मैंने झेला है वो कोई और झेले। आप चाहे कितने भी अच्छे हों, कितने भी सच्चे हों, बट आप एक टाइम के बाद ना हर चीज़ को कंपेयर करेंगे। आपको लगेगा आपने तो बहुत कुछ किया है और ये इंसान तो कुछ भी नहीं कर रहा है, इसने तो कुछ भी नहीं झेला है। आप खुद की तारीफ़ भी करेंगे और ख़ुद को महान भी दिखाएंगे, और इस चीज़ का आपको घमंड भी होगा कि आप काफ़ी अच्छे हैं।
और इसी में ना आपसे गलती होगी, कहीं ना कहीं यही चीज़ें आपको टॉक्सिक बना देगा। किसी के लिए धीरे धीरे आप टॉक्सिक बनते जाएंगे। के लिए अगर ये भी मान लेना कि आप समझदार हैं और आप ऐसी गलती नहीं करेंगे, तब भी आपके मन में इतनी शिकायतें होंगी ना कि वो चीज़ आप बार बार किसी ना किसी से कहेंगे ही कहेंगे, आपके मन की बातें बाहर आएंगी ही। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपके साथ जो चीज़ गलत हो रही है ना उसके लिए बोलिए, बर्दाश्त मत करिए लोगों को। किसी भी रिश्ते को, किसी भी इंसान को ज़बरदस्ती मत ढोइए। अगर आप किसी के लिए कुछ कर रहे हैं ना तो मन से करिए, और अगर मन नहीं है तो मत करिए। जी हाँ, मत करिए, क्योंकि ऐसे करने का ना कोई मतलब नहीं होता है। फिर चाहे वो आपके पेरेंट्स हो, भाई बहन हो, इन लॉज हो या फिर हस्बैंड वाइफ हो। अगर आप में गलत को गलत और सही को सही कहने की हिम्मत है ना तो आप स्ट्रांग हैं। फिर वो चाहे कोई भी हो, इवन आपके पेरेंट्स ही क्यों ना हो, क्योंकि वो आपसे बड़े हैं, आपके पेरेंट्स हैं, सिर्फ इस वजह से वो किसी को कुछ भी नहीं कह सकते हैं। कोई भी ना इज्जत पाने के लायक तभी होता है जब वो दूसरे इंसान को भी इंसान समझता है, जब वो दूसरे इंसान की लाइफ को बर्बाद नहीं करता है। अपनी बात को कहने और समझाने का भी ना तरीका होता है, जिससे कि सामने वाले को ना अपनी इंसल्ट भी ना लगे और उसे बात समझ में भी आ जाए, उसे समझ में आ जाए कि आप में दम है, आप सही और गलत की पहचान कर सकते हैं। जो बड़े हैं ना वो भी गलत होते हैं, उनसे भी गलतियां होती हैं और ये चीज़ आप उन्हें रियलाइज़ करवा सकते हैं। ना तो आपको किसी के साथ गलत करना है और ना किसी और को अपने साथ गलत करने देना है। ये वाली सोच रखनी है आपको, ऐसा आपको अपना एटीट्यूड रखना होगा, क्योंकि ये ना ह्यूमन नेचर है कि लोग अपने नीचे वालों को ही ना दबाने की कोशिश करते हैं, उन्हीं के ऊपर अपना रौब जमाते हैं। ये एटीट्यूड आपके अंदर होता है ना तो यही आपको कॉन्फिडेंट दिखाता है, यही आपको स्ट्रॉन्ग दिखाता है। चीज़ का ईगो नहीं करना है, क्योंकि ईगो भी लोगों में ना बहुत आसानी से आ जाता है। ये सिर्फ सेल्फ रिस्पेक्ट वाली बात है। अगर आपकी सोच हमेशा ही सही रही है और आपका बिहेवियर सही रहा है, आपने लोगों को रिस्पेक्ट दिया है, आप हम्बल रहे हैं, पोलाइट रहे हैं लोगों के साथ, आपको जहाँ बोलना था आप बोले, आपने खुद के लिए स्टैंड लिया, आपको जहाँ स्ट्रिक्ट होना था आप हुए, और इन सब के बाद भी ना लोग अगर उन टॉक्सिक लोगों का साथ देते हैं और आपके अगेंस्ट बोलते हैं तो आपको उनकी फ़िक्र नहीं करनी है। आप एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हैं, आपको खुद में कॉन्फिडेंट रहना है और खुश रहना है। लोगों का क्या है, वो तो हमेशा ही ना बदलते रहते हैं। आपके रिश्ते चाहे कम लोगों से ही हों, बट ऐसे हों जो आपको चैन से जीने दें। कभी कभी ढेर सारे रिश्ते निभाने के चक्कर में ना हम एक भी ढंग से नहीं मैनेज कर पाते हैं। आपको अपनी बातें ना ऐसे टॉक्सिक लोगों से नहीं शेयर करनी है, आपको उनसे लिमिटेड बात करना है।
अगर आप उनसे किसी भी तरीके की कोई उम्मीद नहीं रखते हैं, आप उन्हें मुंह तोड़ जवाब देने के बारे में नहीं सोचते हैं, बेवजह उनसे उलझते नहीं हैं और अपने काम से काम रखते हैं, तो ऐसे में बहुत पॉसिबिलिटी होती है ना कि वो भी आपसे बहुत कम उलझेंगे, वो भी आपसे ना दूर ही रहेंगे। आपके पीठ पीछे वो कुछ भी कहें बट आपके सामने वो भी ठीक से रहेंगे। आपके पीठ पीछे वो जो भी कहेंगे ना, हो सकता है कोई आकर आपको वो बताए और ये सुन कर के भी आप डिस्टर्ब हो सकते हैं, तो आपको वो भी नहीं सुनना है। आपको मना करना है कि आपसे आकर कोई भी ना ऐसी बातें ना करे, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना आपको नेगेटिव करती हैं, आपके मन में उनके लिए ना और नफ़रत भरने का काम करती है। ये अपने दिमाग को फालतू की बातों से खाली रखने की कोशिश करनी है, खुद को खुश रखने की कोशिश करनी है। और ये तभी होगा जब आप ऐसी चीज़ों से, ऐसी नेगेटिविटी से मतलब कम से कम रखेंगे, अपनी चीज़ों से आपका मतलब ज़्यादा रहेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए।